Natasha और Naveli ने छोड़ा धवल का घर, हो गई आधी रात को घर से फरार। जी हाँ दोस्तों, स्टार प्लस का one of the popular show Pandya store के आने वाले एपिसोड में आप सभी को बड़ा ट्विस्ट देखने को मिलने वाला है। जी हाँ, आधी रात को Natasha और Naveli घर छोड़कर चले जाते हैं, जहाँ पर उन्हें रहने का कोई भी ठिकाना नहीं होता है। वहीं Natasha का भाई उन्हें मिल जाता है और वो उन्हें अपने घर ले जाता है। घर वाले भी बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। सबसे ज़्यादा शांतनु और धवल दोनों ही परेशान नजर आते हैं। आखिरकार Natasha उन्हें छोड़कर गई कहाँ पर? दोनों को ही ढूंढने के लिए दोनों लोग बाहर चले जाते हैं। ढूंढते हुए धवल को कुछ क्लूज मिलते हैं, जहां पर वो ढूंढते ढूंढते पहुंच जाता है Natasha के घर पे, जहां पर Natasha और Naveli आराम से बातें कर रहे होते हैं। जिसके बाद धवल को देखते ही दोनों चीख कर छुपने लगती हैं। वहीं Naveli कहती हुई नजर आती है कि यहाँ पर हम लोग यहीं पर रहने वाले हैं, अब से इसी घर में, हम वहाँ पर नहीं रहेंगे, क्योंकि माँ ने कहा था कि वो सुबह होते ही बिट्टू को यहाँ से भगा देंगे, जिस वजह से मैं अपनी बिट्टू के साथ ही रहना चाहती हूँ, मुझे उस घर में नहीं जाना है। Natasha भी यही कहती हुई नजर आती है। वहीं दो धवल दोनों को ही प्यार से समझा कर उन्हें प्रॉमिस कर कर अपने घर ले आ जा ले आने लगता है। रास्ते में उनसे ये प्रॉमिस भी लेता है कि वो दोनों अब कभी भी घर छोड़कर कहीं नहीं जाएंगी, जिसके बाद दोनों ही प्रॉमिस कर देती है। वहीं Natasha कहती हुई नजर आती है कि मैं तुम्हारे घर की हूँ तो तुम्हारे घर में मेरी कोई भी फ़ोटोज़ क्यों नहीं है, तुम अपने घर में मेरी फ़ोटोज़ लगवाओगे किसी के साथ भी। वहीं धवल उसे प्रॉमिस करता है कि हाँ, जो तुम चाहोगी वैसा ही होगा, लेकिन तुम्हें घर छोड़कर जाने की ज़रूरत नहीं है। वहीं दूसरी तरफ अमरीश की पत्नी इन दोनों के खिलाफ साजिश चल रही होती है कि इन दोनों की शादी की कोई मान्यता नहीं है, वो कभी भी Natasha को इस घर से बाहर निकाल सकती हैं। वेल, देखना बड़ा ही इंटरेस्टिंग होने वाला है कि आने वाले एपिसोड में क्या होगा। कल आप सभी का क्या है कहना, ये सारी अपडेट पर हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं और ऐसी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।